Very good morning to all my dear friends, मैं हूं Prashant Mavani. I hope you are doing good. आज 23 January 2023 है, दिन है मंडे। I am sure आप सबने अपना वीकेंड जो है वो काफी एंजॉय किया होगा। तो चलिए दिन की शुरुआत करते हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कोट के साथ। एडवर्ड यंग कहते हैं, procrastination is the thief of time. Procrastination, आज की जो चीजें हैं जो अभी हमें करनी चाहिए वो हम कहते हैं कि चलो इसको बाद में कर लेंगे। ये बाद जो है ना वो कभी आता ही नहीं है, कभी आता ही नहीं है। जो चीज जब करनी चाहिए, जो सही चीज जिस वक्त पर करनी चाहिए, ये है टाइम मैनेजमेंट की व्याख्या, डेफिनेशन। और टाइम मैनेजमेंट को लेकर अगर आप और ज़्यादा अच्छी चीज़ें जानना चाहते हैं तो check out Curiously Education. Time management की पूरी सीरीज जो है वो curiously education पर चल रही है। तो चलिए दोस्तों, आज के दिन की शुरुआत तो हो गई। अब हम आर्टिकल्स और इंटरेस्टिंग टॉपिक्स जो हैं उसकी डिस्कशन की भी शुरुआत कर लेते हैं। ASER सर्वे, ट्रिब्यून का ये आर्टिकल है, एजुकेशन के साथ जुड़ा हुआ आर्टिकल है, लेकिन ये कोई नॉर्मल आर्टिकल नहीं है जो रेगुलर हम एजुकेशन पर आर्टिकल पढ़ते हैं कि ये करना चाहिए वो नहीं। This one is very very interesting. ये एक ऐसा आर्टिकल है, शायद ही आपको कभी ऐसा आर्टिकल पढ़ने को मिले। एजुकेशन और एजुकेशन से national security, generally nation building और ये सारी बातें होती है, लेकिन एजुकेशन और नेशनल सिक्योरिटी इसका रिलेशन जो है वो हमें यहां पर पढ़ने को मिलता है। बहुत ही खूबसूरत आर्टिकल है। ASER survey, annual status of education report, कि हमारी हमारे देश में जो एजुकेशन है उसका एनुअल स्टेटस क्या है, ये रिपोर्ट है 2022 का। ये जो रिपोर्ट है ये एक इनवैल्यूएबल डॉक्यूमेंट है, बहुत ही अच्छा डॉक्यूमेंट है। और इसमें प्रथम फाउंडेशन जो है एक एनजीओ है जिसने काफ़ी मेहनत की और सर्वे कंडक्ट किया, और जो रूरल India है और वहाँ पर जो फॉर्मेटिव एज के बच्चे हैं, 3 से लेकर 16 साल के जो बच्चे हैं, तो उनको सैंपल सर्वे का पार्ट बनाया गया। और ASER 2022 जो है तो इसमें लगभग 616 रूरल डिस्ट्रिक्ट्स जो हैं हमारे, तो इसके 7 लाख जितने बच्चे जो हैं तो इनको सर्वे का सैंपल जो है वो बनाया गया। अब ये जो सर्वे है इसका अगर हम क्वालिटेटिव पॉइंट ऑफ व्यू देखें तो थोड़ी निराशा होती है। क्वांटिटेटिव बुलेट पॉइंट्स जो है वो आपकी स्क्रीन पर है। फॉर एग्जांपल एनरोलमेंट की बात करें तो एनरोलमेंट जो है वो काफ़ी बढ़ता जा रहा है। जैसे कि 2010 में 96.6% एनरोलमेंट था, फिर ये 96.7 हुआ 2014 में, 2018 में 97.2 एंड 2022 में 98.4%। तो क्वांटिटी वाइज चीज़ें जो है वो सही दिशा में जा रही है, लेकिन क्वालिटी वाइज जब हम देखते हैं तो चिंता जो है वो पैदा होती है। अब हमारे देश में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आप ये समझ लीजिए कि एजुकेशन जो है ये स्टेट सब्जेक्ट है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं लेकिन स्टेट गवर्नमेंट जो है इसके डोमेन में आता है एजुकेशन। और हमारे यहाँ पर क्या है, लर्निंग स्किल्स की बात करें तो एक क्लास के अंदर ये जो let's say पचास बच्चे हैं तो उनके अंदर भी लर्निंग स्किल्स का वेरिएशन देखने को मिलता है। एक शहर के अंदर अलग अलग स्कूलों में भी वेरिएशन है और एक राज्य और दूसरे राज्यों के बीच में भी एक वेरिएशन है। तो बहुत सारे बच्चों पर जब ये सर्वे कंडक्ट किया गया तो पता चला कि मैथ्स की स्किल्स जो हैं वो काफ़ी कमज़ोर हैं। फिर प्राइवेट ट्यूशंस जो हैं तो कुछ राज्यों में काफ़ी ज़्यादा प्राइवेट ट्यूशन पर रिलायबिलिटी होती है, कुछ राज्यों में कम है। तो ये भी एक वेरिएशन जो है वो हमें देखने को मिलता है। एक स्टैंडर्डाइजेशन जो होना चाहिए वो एक लंबे समय से मिसिंग है हमारे देश में। अब बात करते हैं नेशनल सिक्योरिटी के बारे में। सिक्सटीन्थ जनवरी को हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब ने जो अग्निवीर हैं उनकी जो फर्स्ट बैच है उनको एड्रेस करते हुए ये कहा है कि ये जो नई रिक्रूटमेंट स्कीम है सरकार की, तो आप इसके पायोनियर्स हैं, आप फर्स्ट बैच के अग्निवीर्स हैं। और इसी चीज़ को एड्रेस करते हुए, इन्हीं अग्निवीरों को एड्रेस करते हुए प्राइम मिनिस्टर साहब ने यह कहा कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में वो देश जो technologically advanced soldiers, right, technology की बात नहीं हो रही, टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड सोल्जर्स जो हैं ये तय करेंगे कि आपका देश जो है वो कितना शक्तिशाली है। राइट? पहले क्या था कि पहले ऐसा था कि जिस देश के पास लेट्स से जितनी टेक्नोलॉजी या फिर जो भी, means it was all about material thing, right, कि कितने आपके पास रिसोर्स, कितनी टैंक्स हैं, कितने एयरक्राफ्ट्स हैं एंड ऑल this things. लेकिन अब जो मॉडर्न वॉरफेयर है वो चेंज होता जा रहा है। ऑफ कोर्स इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और ये सारी चीजें आएगी, लेकिन ऑलवेज रिमेंबर सेंट्रल रोल जो है वो ह्यूमन बींग्स ही प्ले करने वाले हैं। तो यहां पर अगर हम हमारे देश को एक you know शक्तिशाली देश बनाना चाहते हैं, हम हमारे देश को लेट्स से सुपर पावर की कैटेगरी में अगर हम अपने आप को देखना चाहते हैं, तो हमारे जो सोल्जर्स हैं वो टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड होने चाहिए, वो वेल एजुकेटेड होने चाहिए, इज़ इट? वो अब समय जो है वो कहीं ना कहीं बहुत पीछे चला गया कि आप पढ़े लिखे नहीं हैं, सिर्फ फिजिकली फिट हैं और आप ऑर्डर्स जो है वो ले सके, ऑर्डर्स को एग्जीक्यूट कर सके, देन आप अच्छे सोल्जर बन जाते थे। ऑफ कोर्स इसके अलावा वीरता, बहादुरी और ये सारी चीज़ें तो हैं ही, लेकिन अब आपकी पढ़ाई लिखाई जो है वो भी अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि अब जो है मीन्स अब ऐसा है कि एक कंप्यूटर पर बैठा एक व्यक्ति जो है, एक, एक सोल्जर जो है, वो कंप्यूटर पर बैठे बैठे इतना डैमेज एक देश को पहुंचा सकता है जितना let's say एक लाख सोल्जर्स नहीं पहुंचा सकते, you know. तो ऐसे ज़माने की ज़माने की तरफ हम जो है वो आगे बढ़ रहे हैं और कहीं ना कहीं ये ज़माना जो है वो स्टार्ट हो भी चुका है। The issue that merits interrogation is whether the prevailing education setup as assessed by ASER 2022 is the most viable ecosystem to nurture the kind of the technology enabled soldiers that PM Modi envisions. देखिए, जो पीएम साहब ने कहा है कि हमें अग्निवीरों को जो उन्होंने कहा, तो अगर हम जेन्युइनली ऐसा चाहते हैं तो पहले तो हमें हमारी एजुकेशन सिस्टम जो है उसको टॉप ऑफ द रेंज बनाना पड़ेगा। आज हमारे देश में, और सिर्फ आज नहीं, पिछले कई दशकों से बहुत सारी बड़ी बड़ी कंपनीज जो हैं, जो बड़ी बड़ी एमएनसीज हैं, उनकी एक ही कंप्लेन है हमारे यंगस्टर्स को लेकर। वो कहते हैं कि हमारे देश के जो यंगस्टर्स हैं, जो ग्रेजुएट्स हैं, वो अनएम्प्लॉयेबल हैं। क्यों अनएम्प्लॉयेबल हैं? क्योंकि ज़्यादातर फोकस जो है वो चीज़ों को रटने पर है, अंडरस्टैंडिंग लेवल कम है, मार्क्स अच्छे हैं, अंडरस्टैंडिंग कम है, ट्रेनेबल नहीं है। मैं सारे लोगों की बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ज़्यादातर लॉट जो है वो ऐसा निकल रहा है। It's more like mechanical, you know, rather than artistic. और पैन इंडिया अगर हम देखें तो हमें क्या देखने को मिलता है, पूरे देश में हमें देखने को मिलता है कि डेमोग्राफिक डिविडेंड जो है उसका आज भी सदुपयोग जो है वो नहीं हो रहा, क्योंकि वो प्लेटफॉर्म अभी तक तैयार ही नहीं हुआ है। तो अब ये यंगस्टर्स जो है वो हमारे लिए डेमोग्राफिक डेमोग्राफिक ड्रैग फैक्टर बन चुके हैं। देश को इतना बड़ा नुकसान जो है वो हो रहा है because of this lack of quality education. फिर जो कैरोलिन वैगनर हैं ओहायो स्टेट यूनिवर्सिटी के, तो उन्होंने भी ये लिंक जोड़ी है नेशनल सिक्योरिटी और एजुकेशन की, और उन्होंने कहा है कि चाइना की बात करें तो चाइना जो है वो काफ़ी अच्छा साइंटिफिक, जो साइंटिफिक पेपर्स जो होते हैं, इन्फ्लुएंशियल साइंटिफिक पेपर्स, यानी कि जो साइंस साइंटिस्ट होते हैं वो जो चीज़ों को फाइंड करते हैं और फिर रिसर्च पेपर जो है वो पब्लिश करते हैं, तो ग्लोबली जो है वो चाइना अब बहुत मीन्स आगे चला गया है। एज यू कैन सी के 8422 पेपर्स जो है, साइंटिफिक पेपर्स जो है वो चाइना ने रिलीज किए, यूएसए ने 7959 और यूरोपियन यूनियन ने 6074। एक वक्त था जब यूएसए नंबर वन पर था, ईयू जो है वो नंबर टू पर रहता था, लेकिन अब चाइना जो है वो काफ़ी ज़्यादा आगे चला गया है। चाइनीज़ रिसर्चर्स जो हैं वो यूएसए के मुकाबले जब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात आती है तो तीन गुना ज़्यादा पेपर्स जो हैं वो रिलीज करते हैं, यानी कि चाइना जो है वो research and development when it comes to artificial intelligence बहुत ही बड़े लेवल पर क्वालिटेटिव वाइज और क्वांटिटेटिव वाइज भी बहुत आगे चला गया है। चाइना ने करोड़ों रुपए जो हैं, लाखों करोड़ों रुपए जो हैं वो इसमें इन्वेस्ट किए हैं, राइट। और टॉप वन परसेंट अगर हम एस एन टी डिसिप्लिन्स में देखें तो टॉप वन परसेंट जो है वो चाइनीज ऑथर हैं। A robust national R and D, industrial and manufacturing base was deemed to be a critical determinant of composite military capability in 20th century. जैसे मैंने आपको बताया कि 20th century में क्या था कि आपकी आर एंड डी, इंडस्ट्रियल और मैन्युफैक्चरिंग बेस जो है इसकी वजह से एक देश जो है वो ताकतवर बनता था, लेकिन आज के ज़माने में आपका ह्यूमन रिसोर्स जो है वही तय करेगा, और ह्यूमन रिसोर्स अगर आपका अच्छा है तो फिर सारे क्षेत्रों में आपका अच्छा परफॉर्मेंस हो सकता है। तो ये A S E R twenty twenty two है, उसको हम नेशनल सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से किस एंगल से देखते हैं वो हमारे पर निर्भर रहेगा। एंड एज we know कि आज की हमारे डिस्कशन से अभी ये जो डिस्कशन की उससे पता चल गया है कि we need a lot to do. Necessary pushback, the Hindu का ये आर्टिकल है। We know कि सुप्रीम कोर्ट और ये फिर I would say जब मैं सुप्रीम कोर्ट कहूँ, जुडिशियरी कहूँ, I am talking about judiciary, right, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कहूँ, गवर्नमेंट कहूँ या फिर सरकार कहूँ, तो remember I am talking about the सरकार ऑफ कोर्स, राइट। तो क्योंकि बार बार वो चीज़ एक्सप्लेन करनी ना पड़े। तो पिछले कुछ दिनों में भी हमने ये डिस्कशन की है कि government of India versus judiciary वाली सिस्टम, राइट, और दो इंसिडेंट्स बड़े बड़े जो हुए जिससे ये फिर से टॉक ऑफ द टाउन हो चुका है। तो हमारे वाइस प्रेसिडेंट साहब ने एक कमेंट की और उसके बाद किरण रिजिजू साहब ने जो पत्र लिखा सीजेआई को, तो इसकी वजह से ये टॉपिक जो है वापस न्यूज़ में आ गया और अब फिर से ये न्यूज़ में है। मीन्स द रीज़न इज कि सुप्रीम कोर्ट का जो कॉलेजियम है उसने यूनियन गवर्नमेंट का जो अटेम्प्ट था कि कुछ हाई कोर्ट के जजेस जो हैं उनके अपॉइंटमेंट को लेकर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैप्पी नहीं थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस चीज़ को रिजेक्ट कर दिया है। अब एक और चीज़ आप समझ लीजिए, जो हाई कोर्ट है, मैंने आपको समझाया था ना, बताया था कि हाई कोर्ट की भी अपनी एक कॉलेजियम होती है, लेकिन ये जो कॉलेजियम होती है, हाई कोर्ट की कॉलेजियम में कितने मेंबर्स होते हैं? तीन मेंबर्स होते हैं। सुप्रीम कोर्ट की कॉलेजियम में कितने मेंबर्स होते हैं? पांच मेंबर्स होते हैं। ये चीज़ याद रखिएगा। ऑफ कोर्स इसमें सीनियर जो जजेस होते हैं वही होते हैं। तो जो हाई कोर्ट की अगर हम बात करें तो let's say Gujarat high court, तो गुजरात हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस ऑफ गुजरात हाई कोर्ट वो मेंबर होंगे और उनके साथ दो सीनियर मोस्ट जो गुजरात हाई कोर्ट के जजेस हैं तो वो इस कॉलेजियम के पार्ट होते हैं। And here you have C J I and four senior most Supreme Court जजेस। I hope इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। अब ये तीन मेंबर जो हैं कॉलेजियम की, तो उन्होंने ये डिसाइड किया था कि जो एक लॉयर हैं सौरभ कृपाल, तो उनको दिल्ली हाई कोर्ट का जज बनाया जाए। आर जॉन सथ्यान जो हैं तो उनको मद्रास हाई कोर्ट का, और सोमाशेखर सुंदर सुंदरेशन तो उनको बॉम्बे हाई कोर्ट का जज बनाया जाए। लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो इन नामों से खुश नहीं है। अब क्यों खुश नहीं है? The thing is कि ये जो एक जज है तो उनका जो सेक्सुअल ओरिएंटेशन है इसका विरोध किया है सरकार ने। दो जजेस जो हैं तो उनकी सोशल मीडिया एक्टिविटी का विरोध किया है सरकार ने। अब देखिए, एक जज जो होता है वो तो इंसान ही है, राइट? अब उनकी चॉइस है कि उनका जो मिस्टर कृपाल हैं तो उनका सेक्सुअल ओरिएंटेशन जो है वो मीन्स सरकार ही अलग अलग जगहों पर सरकार जो है वो कहती है कि जेंडर जस्टिस होना चाहिए, राइट? अब सरकार ने ही ऑप्शंस दिए हैं कि अगर कोई फॉर्म फिलअप करते हैं तो उसमें मेल लिखना है, फीमेल लिखना है, या फिर आपको अदर्स लिखना है, या फिर ट्रांसजेंडर लिखना है, तो ये सारे ऑप्शंस कौन दे रहा है? सरकार। लेकिन जब जज को अपॉइंट करने की बात आती है तब उनका सेक्सुअल सेक्सुअल ओरिएंटेशन जो है उसका विरोध करना ये कहाँ तक सही है, राइट? इसी के साथ साथ अगर कोई जज जो है वो किसी सरकार ने कोई गलत चीज़ की है या फिर कोई स्कीम के बारे में कोई विरोध करता है उसका, लाइक सोशल मीडिया पोस्ट पर अगर वो कुछ लिखते हैं तो इसका मतलब वो थोड़ी है कि वो उस पॉलिटिकल पार्टी का ही विरोध कर रहे हैं, वो पर्टिकुलर चीज़ का विरोध कर रहे हैं। और हमने ये भी देखा है, हम सब जानते हैं इस बात को, पूरी दुनिया जानती है, पूरा देश जानता है कि बहुत सारे ऐसे आईएएस ऑफिसर्स हैं, बहुत सारे ऐसे आईपीएस ऑफिसर्स हैं, बहुत सारे ऐसे अलग अलग जजेस भी हैं, राइट, जिनकी अपॉइंटमेंट उनको कुछ ऐसी पोस्ट दी गई है सरकार के द्वारा, क्योंकि वो लोग जो हैं वो सरकार की या फिर उस पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी के साथ डायरेक्टली इनडायरेक्टली जुड़े हुए रहते हैं। तो ये सारी चीज़ें चल रही हैं। तो जब ऐसी चीज़ों पर सरकार विरोध करती है तो इसका मतलब कहीं ना कहीं यही आता है कि सरकार जो है वो कहीं ना कहीं जुडिशरी को भी अपने कंट्रोल में लेना चाहती है।
राइट। तो दिस इज द थिंग। और इसमें अच्छा स्टैंड लिया है सुप्रीम कोर्ट ने कि सुप्रीम कोर्ट ने इस चीज़ को रिजेक्ट कर दिया। और जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, कॉन्स्टिट्यूशन की पोजीशन क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन क्लियरली कहता है कि किसी भी व्यक्ति के साथ उसके सेक्स के आधार पर, उसके सेक्सुअल प्रेफरेंसेस के आधार पर आप डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते। और यहाँ पर सरकार विरोध कर रही है, दैट इटसेल्फ मीन्स कि सरकार जो है वो विरोध कर रही है। इस इन जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें जो बातें बताई गई है उसी चीज़ का सरकार डायरेक्टली इनडायरेक्टली विरोध हो रहा है यहाँ पर, which is very very sad. ये जुडिशियरी और गवर्नमेंट के बीच में जो इश्यू चल रहा है ना, इससे बहुत बड़ा डैमेज जो है वो हमारे देश को हो रहा है। लेकिन ये चलता रहेगा इन दोनों के बीच में, दोनों जो है वो पावर के पावर के नशे में धुत हैं कहीं ना कहीं। देखिए सुप्रीम कोर्ट को भी ओपेकनेस जो है अपनी उसको कम करने की ज़रूरत है, लेकिन सरकार जिस प्रकार से एग्रेशन दिखा रही है, मुझे नहीं लगता कि अब सुप्रीम कोर्ट जो है वो एनजेएसी के बारे में कुछ मानेगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट को डर यही है कि सरकार जो है वो सारी चीज़ों को कंट्रोल में ले लेगी। और कई बार सरकार ऐसी चीज़ें भी करती है जिससे लगता है कि सरकार वाकई में सारी चीज़ें जो हैं वो अपने कंट्रोल में लेना चाहती है। It's very sad. Anyway, no entry no deal, Times of India का ये आर्टिकल है। यूके के जो इंटरनेशनल ट्रेड सेक्रेटरी हैं केमी बेडेनॉक, तो उन्होंने ये कहा है, उनका ये स्टेटमेंट आया है और ये स्टेटमेंट भारत के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट बन जाता है। उनका स्टेटमेंट ये है कि यूरोपियन जो ब्रेग्जिट हुआ ना, आपको पता है ब्रेग्जिट, ब्रेग्जिट यानी कि ब्रिटेन ने यूरोपियन यूनियन जो है उसको छोड़ दिया। यूरोपियन यूनियन जो है वो पहले 28 देश का एक समूह था और ये 28 देश जो हैं तो वे इकोनॉमिकली उन्होंने एक ऐसा बनाया, जैसे हमारे देश में कैसा है कि आप, हमारा देश जो है तो इसमें जो अलग अलग राज्य हैं तो आप किसी भी राज्य में आ जा सकते हैं बिजनेस करने के लिए, राइट। वैसे कि यूरोपियन यूनियन जो है तो उन्होंने ये तय किया कि हम बिजनेस एक साथ करेंगे, एक दूसरे के साथ करेंगे। तो क्या था कि यूके जो है तो उसमें बहुत सारे अलग अलग देशों के जो यूरोप के थोड़े पिछड़े हुए देश हैं, जैसे कि बल्गेरिया है, then you have Latvia है, पोलैंड है, तो ऐसे बहुत सारे देशों के लोग जो हैं वो यूके में बहुत बड़ी क्वांटिटी में, बहुत बड़ी मात्रा में वहाँ पर आते थे और काम करते थे, ये सारी चीज़ें। तो ब्रिटेन के लोग जो हैं वो फिर उनको पसंद नहीं आता था कि हमारी जॉब्स जो हैं वो बाहर के लोग आकर छीन रहे हैं, ये सारी चीज़ें, you know, ये सारी स्टूपिड चीज़ें चल रही थी कि बाहर के लोग, बाहर के लोग आप आकर आपका काम नहीं छीन रहे हैं, आप काम नहीं कर रहे हैं, इसलिए ये बाहर के लोगों के लिए एक नई अपॉर्चुनिटी बन रही है। बट एनीवे, तो ये ब्रेग्जिट हुआ। तो इसके बारे में ये जो सेक्रेटरी हैं केमी, तो उनका कहना यह है कि यूरोप को हमने इसीलिए छोड़ा है, the country left the EU precisely because it does not believe in the freedom, in the in the free movement of people. UK जो है ये फ्री मूवमेंट ऑफ पीपल में नहीं मानता है, अब फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के साथ जुड़ा हुआ ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इंडिया और यूके जो हैं वो एफटीए करना चाहते हैं, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट। आपको पता है ना फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का मतलब क्या होता है? इसका मतलब यह है कि दोनों देश जो हैं वो लगभग 90-95% जितनी चीज़ें जो हैं जो हम इंपोर्ट करेंगे या फिर एक्सपोर्ट कर, इंपोर्ट जब हम करेंगे यूके से तो हम ड्यूटी नहीं लगाएंगे उस पर, यानी कि इंपोर्ट टैक्स नहीं लगाएंगे, और 90-95% जितनी चीज़ें जो भारत यूके में एक्सपोर्ट करेगा उस पर हम, उस पर यूके जो है वो इंपोर्ट ड्यूटी नहीं लगाएगा। This is number one. Number two, Bharat एक डेवलपिंग देश है, हमारे देश के लोग जो है वो दुनिया के अलग अलग देशों में जॉब करने के लिए जाते हैं। तो भारत जिन देशों के साथ एफटीए कर रहा है तो भारत कह रहा है कि हम हमारे मीन्स सिर्फ प्रोडक्ट की बात नहीं होती है ट्रेड में, सर्विसेज की भी बात आ जाती है। तो लोग जो हैं हमारे क्वालिफाइड लोग जो हैं वो आपके देश में आकर वहां पर काम कर सके, उनको इजीली वीज़ा मिल जाए, ये सारी चीज़ें। तो यही नेगोशिएशंस जो हैं वो एक लंबे समय से चल रहे हैं और अब वहाँ की सरकार ने ये कहा है कि ईयू को भी प्रिसाइसली हमने इसलिए छोड़ा है क्योंकि हम फ्री मूवमेंट ऑफ पीपल में नहीं मानते हैं। तो फिर यूके के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करने का कोई मतलब भी नहीं रहता है, क्योंकि यूके के साथ जितना हम ट्रेड करते हैं ना उससे ज़्यादा हम जर्मनी के साथ ट्रेड करते हैं, उससे ज़्यादा हम बेल्जियम के साथ ट्रेड करते हैं। अब देखिए इंडिया और यूके की रिलेशन कैसे है, हिस्टोरिकल रिलेशन है, हमारे कितने सारे लोग जो हैं वो यूके में रहते हैं, लेकिन जर्मनी के साथ हम ज़्यादा ट्रेड करते हैं, बेल्जियम के साथ ज़्यादा ट्रेड करते हैं। 2021 2022 में टू वे ट्रेड, ये बायलैटरल ट्रेड जो है ये सिर्फ 17.5 बिलियन डॉलर का था। This is nothing. और ओवरऑल जो चीज़ें हम दुनिया के अलग अलग देशों में एक्सपोर्ट करते हैं तो उससे उसके टू परसेंट से भी कम चीज़ें जो हैं वो हम यूके को भेजते हैं। तो अगर यूके जो है वो स्किल्ड लेबर या फिर स्टूडेंट्स और इन सारे मीन्स अगर स्किल्ड लेबर्स को यूके आने की परमिशन देता है, स्टूडेंट्स को परमिशन देता है और स्टूडेंट्स फिर वहाँ पर रह सके, उसके बाद वीज़ा मिल जाए, ये सारी चीज़ें हो जाए, तो फिर दोनों के बीच में जो ट्रेड है वो और ज़्यादा आगे बढ़ सकता है। लेकिन यूके जो है वो ये चीज़ नहीं चाहता है, तो इसमें अब नेगोशिएशन करने जैसी कोई चीज़ ही, जगह ही उन्होंने नहीं छोड़ी है। एफटीए जो होते हैं फ्री ट्रेड एग्रीमेंट्स, तो उसमें ट्रेड ऑफ्स होते हैं। ट्रेड ऑफ्स यानी कि आपको कुछ चीज़ें जो हैं मीन्स आपको थोड़ी चीज़ें हर्ट करेगी, लेकिन थोड़ी चीज़ें जो हैं वो आपको फिर साइड में रखनी है। एक बड़ा पिक्चर जो है, जो आने वाले, आज आपको दो रुपये मिलेंगे, लेकिन आपको पता है कि दस साल के बाद हमें दो सौ रुपये मिलने वाले हैं, तो अभी थोड़ा ये समय जो है वो निकालना पड़ेगा। तो दिस इज द थिंग, एक लार्जर गेन के लिए थोड़े ट्रेड ऑफ जो है वो यूके को करने चाहिए, बट यूके अगेन बार बार ये फ्लिप मार रहा है और वापस चला जा रहा है इन चीज़ों पर। तो इट इज़ बेटर कि हम इस पर और ज़्यादा एनर्जी जो है वो वेस्ट ना करें। इट इज़ बेटर कि हम दूसरे देशों पर और ज़्यादा फोकस करें। फॉर एग्जांपल यूरोपियन यूनियन है, यूएसए है, उनके साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट में आगे बढ़े। और यूके को क्या चाहिए, उनकी लालच ये है कि यूके को भारत की जो बड़ी मार्केट है ना उसमें अपने प्रोडक्ट्स और इन सारी चीज़ों को बेचना है, लेकिन अपनी मार्केट में हमारे लोगों को जॉब जो है वो नहीं देनी है। तो ये चीज़ भारत भी नहीं करेगा। और दूसरे देशों के साथ ये सारी चीज़ें वो करते हैं, जैसे कि यूके और ऑस्ट्रेलिया के बीच में एक ऐसा एग्रीमेंट है कि ऑस्ट्रेलिया का अगर कोई व्यक्ति जो है वो जॉब करने के लिए यूके जाना जाना चाहता है तो इजीली जा सकता है, यूके का कोई व्यक्ति ऑस्ट्रेलिया जाना चाहता है इजीली जा सकता है, लेकिन भारत के साथ ये चीज़ कर रहे हैं तो I would say कि उनको उनकी जगह जो है वो अब दिखा देनी चाहिए, राइट। वैसे भी यूके जो है वो it is going down to be honest, right. जो पहले एक था एक एम्पायर और वो सारी चीज़ें, अब यूके जो है वो बहुत सारे क्षेत्रों में हमसे पीछे है, trust me, right, I know, बहुत सारी चीज़ों में हमसे पीछे हैं। It will take time, हमारे यहाँ पर इम्प्रूवमेंट होने में थोड़ा वक्त लगेगा, बट जिस प्रकार से चीज़ें जो हैं वो चेंज हो रही हैं, राइट, उनको हमारी ज़्यादा ज़रूरत है rather than we need them. It's time for India's universities to join the world. The Hindu का ये आर्टिकल है, एक बहुत ही बड़े महान व्यक्ति ने इस आर्टिकल को लिखा है, राइट, नाम भूल गया उनका, राइट, लेकिन आर्टिकल में वो नाम उनका जो था वो दिया गया था, बट एनीवे बहुत ही इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग आर्टिकल है। क्या कहते हैं ये, भारत जी ट्वेंटी का प्रेसिडेंट बन चुका है और अब ये एक अच्छा वक्त है कि भारत जो है वो दुनिया की एकेडमिक कम्युनिटी जो है उसका भी एक मेजर प्लेयर बने। और भारत के जो हमारे साइंटिस्ट्स हैं, एकेडमिक्स हैं, यूनिवर्सिटी लीडर्स हैं, की लीडर्स हैं, ये सारे अलग अलग क्षेत्रों में हमारे लोग जो हैं वो काफ़ी फेमस हैं। एकेडमिक सिस्टम की बात करें तो दुनिया का सेकंड लार्जेस्ट एकेडमिक सिस्टम जो है वो हमारे देश में है। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो है वो हमारे एकेडमिक्स को और एजुकेशन को रिफॉर्म और इम्प्रूव करना चाहती हैं, तो ये सारे बदलाव जो है वो भारत ने ऑलरेडी स्टार्ट कर चुके हैं। लेकिन अब भारत को क्या करना चाहिए, भारत को जो दुनिया के अलग अलग देशों में जो बेस्ट प्रैक्टिसेस होती हैं, जो अच्छी अच्छी चीज़ें होती हैं एजुकेशन सेक्टर में, तो उन चीज़ों को यहाँ पर इम्प्लीमेंट करने की ज़रूरत है। प्रायोरिटी वाइज देखा जाए तो हमारे देश में रिसर्च और इनोवेशन जो है उसके उसको और ज़्यादा प्रमोट करने की ज़रूरत है। This should be our priority, और भारत की प्रायोरिटी ये बेसिकली है भी। इसी के साथ साथ अगर हम देखें कि टैलेंट की बात करें, साइंटिफिक फील्ड में स्टूडेंट्स की बात करें, तो भारत एक बहुत बड़ा एक्सपोर्टर भी है ऐसे स्टूडेंट्स और टैलेंट का, खास करके इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और इसके साथ जुड़ी हुई जो साइंटिफिक फील्ड्स हैं उसमें भारत का कंट्रीब्यूशन जो है वो काफ़ी अच्छा रहता है। अब दुनिया जो है वो भारत को लेकर काफ़ी इंटरेस्टेड है in terms of doing business. इसके साथ साथ दुनिया के बहुत सारे देश, खास करके वेस्टर्न कंट्रीज जो हैं वो चाइना से डिसएंगेज होना चाहते हैं, तो ये सारी यूनिवर्सिटीज़ का ध्यान जो है वो इंडिया की तरफ और ज़्यादा आकर्षित हो सकता है। भारत जो है, हमारी जो एकेडमिक सिस्टम है, एनवायरनमेंट है, ये एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स है और इसी के साथ साथ इसमें बहुत सारी अनइवन क्वालिटी भी है। जैसे हमने अभी पहला जो लेक्चर, नॉट पहला, इस लेक्चर का जो पहला टॉपिक था तो उसमें ये चीज़ें जो हैं वो हमने डिस्कस की, इज़न्ट it? तो you know many things about it. अब भारत ने एक नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क जो है वो सेटअप किया है और अगर हम साइंटिफिक पब्लिकेशन की बात करें तो 2010 में हमारी सेवन्थ पोजीशन थी, अब हम थर्ड पोजीशन पर हैं। अगर हम पीएचडी अवार्ड अवार्ड्स की बात करें, साइंस और पीएचडी जो साइंस एंड इंजीनियरिंग में मिलती है तो इसमें हम रैंक थ्री पर पहुंच गए हैं। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में हम काफ़ी पीछे और यूएसए और चाइना से तो बहुत पीछे है। एटी वन रैंक था ट्वेंटी ट्वेंटी टू में, हमारा रैंक फोर्टी हो गया। ये आपको याद रखना चाहिए। अगर आपको you know MCQ में इस प्रकार के एमसीक्यू कई बार एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं कि ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत का रैंक जो है वो ट्वेंटी ट्वेंटी टू में क्या था, तो इट इज़ फोर ज़ीरो। लेकिन यूएसए और चाइना के से हम बहुत ही पीछे हैं। यूनिवर्सिटीज़ की बात करें तो हमारी कोई भी ऐसी यूनिवर्सिटी नहीं है जो टॉप हंड्रेड में आती हो, you know, तो उसमें हम बहुत ही पीछे हैं। तो हमारे यहाँ पर आईआईटीज़ जो है वो काफ़ी फेमस है, लेकिन ग्लोबली जो है वो बहुत पीछे हैं। लेकिन चाइना ने बिलियंस ऑफ डॉलर्स इन्वेस्ट किए और टॉप यूनिवर्सिटीज़ के लिस्ट में चाइना की यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो डेफिनेटली हैं। और हमारे यहाँ पर कुछ ऐसी top quality non profit private universities हैं, जैसे कि कुछ बड़े बड़े जो बिजनेस टाइकून्स हैं तो वो फिलेंथ्रोपिक यानी कि as a you know charity work, social work के पॉइंट ऑफ व्यू से ऐसी कुछ बड़ी बड़ी इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो हमारे देश में चल रही हैं और उनका कंट्रीब्यूशन भी काफ़ी अच्छा है। भारत का एक दूसरा फ़ायदा जो है वो ये है कि भारत में इंग्लिश जो है ये साइंस और हायर एजुकेशन की मेन लैंग्वेज है, तो इसकी वजह से दुनिया भर के साथ इंटरेक्ट करना जो है वो भारत के लिए थोड़ा ईजी हो जाता है कंपेयर टू चाइना। और ये एजुकेशन जो है it is अब सॉफ्ट पावर एज वेल। हमारी यूनिवर्सिटीज़ और साइंटिफिक प्रोवेस हमारा सॉफ्ट पावर भी बन सकती है। अब यहाँ पर सजेशन ये दिया गया है कि एक तो ये कि जी ट्वेंटी के जो देश हैं उनके जो यूनिवर्सिटीज़ के लीडर्स हैं तो उनके साथ हम इंटरेक्ट करें, कॉन्फ्रेंस कर सकते हैं। और दूसरा जो है वो ये है कि हम एक स्कॉलरशिप प्रोग्राम, एक प्रेस्टीजियस स्कॉलरशिप प्रोग्राम जो है वो भारत लॉन्च करें। Indian universities, researchers and academics also need to involve themselves in global scientific, scientific community through participation in joint projects, international meetings and the like. हमारे जो रिसर्चर्स हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, एकेडमिक्स हैं, वो दुनिया भर के अलग अलग ऐसे अपने काउंटर पार्ट्स जो हैं उनको उनके साथ प्रोजेक्ट्स में, मीटिंग्स में उनके साथ इंटरेक्ट करें। और ये सारी चीज़ें जो हैं वो एक हमें करनी चाहिए। बेसिकली हमारे एजुकेशन लेवल को एक नेक्स्ट लेवल पर ले जाने की ज़रूरत है, क्योंकि अब भारत जो जी ट्वेंटी का प्रेसिडेंट है तो this is an opportunity for us, ऐसा इस आर्टिकल में uh, कहा गया है। And that's everything in today's discussion, dear friends. Uh, thank you very much for your love and support. Uh, if this lecture inspired you, please pass it on to someone you want to inspire. Email कर सकते हैं आप मुझे if you have any question, queries, doubts, कोई सलाह चाहिए, कोई एडवाइस चाहिए, then feel free to email me. Email जो है ये फॉर्मल होना चाहिए। And please do support mission life. And do check out videos on time management and focus. कुछ और नई सीरीज भी स्टार्ट होगी, लेकिन पहले सब लोग जो हैं वो इन वीडियोस को अच्छी तरीके से देख लीजिए, समझ लीजिए, and then we will jump on to next series. Thank you very much for your love and support. God bless you all. Jai Hind.